यहाँ पे लगने जा रहे हैं 2000 ग्लास लस्टी के एक साथ तो भई आज यहाँ पे वर्ड डिकॉट बनने जा रहा है आज मैं आपको लेकर आयो आहमदाबाद की बहुत ही फेमर शॉप श्रीजी लस्टी वाले पे तो आज मैं आपको दिखाओंगा इनका पूरा प्रसर्स की 2000 ग्लास लस्टी के एक साथ कैसे प्रिपेर करते हैं तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं तो अब बाल आ जायेगा बाद में उसका नहीं जमेगा तो कितनी मिए यहां पर ढांडि अ diagnostic कर सेटल और इस यह आपर यहाइप लशी प्रिपेर करें इस यहां पर यहांकि यहांod सारि कंटेनर रखें हो यहां पर अ तो कितना होता है चैसे है 5 तो एक थाली रता है चैसे तो में जली रहे है और थाली त्रोपी कि यह जा रहे हैं तुटल हमारे पास साथ टाइप की लसी है मीथी, मल्लाई, केसर, कजू, ब्राइफू ठेशल, मैंगो तो अभी हम बनाने जा रहे हैं वह केसर लसी है अब यह एक एक गड़े तारी थाली अंदर डाल रहे है और बाद में अंदर फ्लेवर डाल के उसको अच्छे से मीक्स कर देंगे तो भाई यह देखे यह आगी पांच भी थाली वीच भी थाली लिगने जारा है इसके हम बनाएंगे केसर लसी तो पूरे अहमदाबाद में आपको इस से और लस्टी भंदी कहीं आरहनी मिलेगी यह कौँश यह जारी है आखी लिए बीज़ी ही देही कि अहीज भी थाली थाली जारी है यह तो यह कितना लुंप प्रदाइच के लिगे आगे और यहां पर लगने जारी है एए यह लगने जारी मारी केसर लस्टी वो भी 100 किलो तो मैंने पहली बार इतनी ज्यादा कॉंटिटी में लस्टी बनती देखिए और देखिए और देखिए तो कितनी साइज शुगर डल रही है कितना साथा ड़ी डाला इसमें तो यह एमदाबाद नी इंडिया की बिगस्ट लस लस्टी एक साथ बनने जारी है तो मैंने कहीं नहीं देखिए तो आधा किलो का एक अप्टा 25 कप भी यह ने डाल दिया और अगमारी यहां पर लसी प्रिपेर होने जारी है केसर लस्टी आइसाब कंटेनर देखिए तो कितना बड़ी आई है कितना बड़ा साइज में और करें देखिँए प्रीक केसर फ्लेवर नट्या दिया यहां तो यह दलने जारा है केसर फ्लेवर होगे है केसर अपर त्यार हो चुकी है तो यह हमारी केसर लस्टी यहां पर निकलने जा रही है और देख सकतो यहां पर यह च्छान के अच्छे से यहां पर लस्टी लिखा रही है तो देख सकतो इतने बड़े कंटेनर से यहां पर 100 kg लस्टी यहां पर प्रिपेर होगी है तो देख सकतो यहां पे 500 लस्टी के एक साथ लगने जा रहे हैं इतनी ज्याधा कॉंटिटी में आपको कहीं लस्टी लगते वह नहीं मिलने वाली तो नॉर्मल डे पे आपको यहां पे 2000 ग्लास एक दिन में लस्टी के यहां पे दिख जाएंगे बनते हुए और अगर पीक ट करने तो स्री जी लस्टी कौनर बे आकर यहां की लस्टी कर सकते हो बहुत सारे फ्लेवर्ट आपको मिल जाएंगे तो यह देख सकते अना पे 500 गलास एक सा लगते हैं यहां पर प्रिपेर हैंसे पर तो मैंनेत अब्सक्त मैं पैले बार इतने सारे लख्लाइल fak давайте एज़र द लेगा कितने सारे ड्राइफ फ्रूट से और फूट भी तलते समें अधर पाइनेपल एपल और काजू रहेगा तो कितने गलासिस लग रहे हैं यह अभी सौ गलासिस बन रहे है प्राइटी आपको मिल जाए और जो प्राइस बहुत ही कम रहे इस ग्लास को कैरेट में रखते हैं और डायरिक कैरेट अभी जाएगा को स्टोरेज में जहां लस्टी होगी हम ठंडी करने के लिए बरफ या और कुछ इस्तमाल नहीं करते हैं अम रेफ्रिजेटर से ठंडी कर यह देखिए है केबेशिटी देख सकतो यहां की तो यह लिखतो इरैक्स में इनों लस्टी स्टोर करकर रखी है तो देख सकतो कितनी ज्यादा कॉण्टी ती में यहां पर पूरी लस्टी से भरी हुई है 12,000 लस्टी आप यह अपर अलग लग वराइटी सी तो सर अपना न लस्टी हाली में और 55 से एंड होती है यह हमारी मीठी लस्टी है जिसके अंदर खस फ्लेवर रहता है इसके बाद यह हमारी मलाई लस्टी है जो प्लेन रहती है इसमें कोई भी फ्लेवर नहीं रहता है इसके बाद यह केसर लस्टी है जिसके अंदर केसर फ्लेवर उसके ब लग चुकी है तो यह देखिए यह रैतन का ग्लास और यह देखिए लस्टी बहुत ही देख सकते हो ठिक है आप इनकी और उपर से देख सकते हैं इन्होंने मलाई का एक तो बढ़ी असा पीस जा लगा है तो बात कर लिए इसके प्राइस के इसका प्राइस थर्टी रुपीस और तीन स्वलकान का ग्लास रहता है और बहुत सारी वारेटीस मिलती है कोई साथ आपको यह पर टेस्ट करने मिल जागी तो मैंने केसर लगाई है जो अभी मैंने आपको में दिखाई तो चली हम इसको टेस्क कर लेता हूं तो लस्ती तो मैंने बहुत जगा पी यह बट ज जो लस्ती है उनकी बहुत ़रह तीक है बहुत ही रिष्एशिंग है कि थंडी हंडी लसी दो सब्किया तो पैशली जो इनोने मलाई की ले ले राली है बहुत ही जबरदस्त है मैंने इस से बस्ती कर इनिक तेस्को टाइमिक यह लेती है यह कि तामिंग कर्च पुर। जो एमदाबाद के राइपूर गेट के ठीक बाजू में है, जो राइपूर गरवा जा है, उसको इसके बाजू में ही है. तो अगर आप भी एमदाबाद रहते हूँ यहां एमदाबाद विजिट कर रहा हूँ, तो इनकी केसल असी बाज जरू ट्राइ केजी, इनके और भी जादा त्लेवर्स रहते हैं, तो अब मैं इसको यहां पर जल्दी से फिनिश करता हूँ, और मिल्स आप से नेक्स वीडिय